Hello guys, welcome to my YouTube channel.
Zee entertainment अब ये स्टॉक डे लो पर, मीनवाइल मार्केट्स भी डे लो पर हैं और जी 167 पे। अनुज, ये हमारा दस्तूर हो गया है, मतलब रोज़ बरोज़, क्योंकि हम बहुत गिरने वाले और चढ़ने वाले स्टॉक से बात करते हैं। पहले एक इशू था, आई थिंक पहले डील डील थी, आई मीन डील के परसिस्ट, डील परसिस्ट कर रही थी, प्रमोटर्स के साथ इशू थे, फिर वो चीज़ चलेगी, अब डील भी गई, अब ये आई थिंक नया मामला मनी लॉन्ड्रिंग का, और वो भी आई मीन छोटा मोटा क्वांटम नहीं है, 2000 करोड़ रुपए का। क्या ये फाइनल कोलैप्स की तैयारी कर रहा है जी? आई थिंक इन खबरों के बीच में अब
लग रहा है वीरू मुझे। और देखिए क्या होता है ना, एक बार कॉन्फिडेंस हिल जाए ना, उसके बाद ये सब होता है। यहाँ पर बहुत लोगों ने बहुत होप्स लगा रखी थी यहाँ पर, आ, लेकिन मेरा तो खैर शुरू से माना था कि स्क्रीन लगातार ही कह रही थी कि ये डील नहीं होगी, और इसके लिए मैंने हमेशा लोगों को बोला था कि प्लीज़ इसको चेज़ ना करें, डील अगर हो जाए ना उसके बाद भले ही 300 पे लेना पड़े तब लें। लेकिन अब ये जो आरोप आ रहे हैं, ये ब्लूमबर्ग के हवाले से रिपोर्ट है, अभी इनमें कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है, कंपनी ने तो बोल दिया कि नहीं कोई सच्चाई नहीं है, ऑब्वियसली कंपनी और क्या बोलेगी, तो कंपनी ने तो बोल दिया कि कोई सच्चाई नहीं है। लेकिन ये इंटरेस्टिंग होगा कि ये जो सेबी वाला मामला है वो कहाँ तक निकलेगा। क्या यही तो वो कारण नहीं था जिसकी वजह से सोनी ने भी अपने हाथ पीछे खींच लिए इस डील से, और मतलब ये पुनीत गोयनका वाला मामला सिर्फ एक इशू बन के रह गया। ये मतलब कई चीज़ें हैं, कई सवाल हैं, इनके जवाब किसी को मुझे लगता नहीं कि इतनी जल्दी मिलेंगे, ठीक है ना। तो हमको यहाँ पे आ, या तो आप जी के मैनेजमेंट का वर्ड ले लें या फिर आप उस रिपोर्ट का वर्ड ले लें। ये मेरे ख्याल से थोड़ा प्राइस नीचे गलत आ रहा है, ये थोड़ा सा छः परसेंट नहीं है, ये ज़्यादा नीचे है एक्चुअली जो दिख रहा है ये, हाँ ये तेरह परसेंट नीचे है इस समय स्टॉक। तो ये आ, मामला मेरे ख्याल से अभी फंसेगा और मुझे हैरानी नहीं होगी अगर ये फ्रेश 52 वीक लो भी बनाए तो स्टॉक, क्योंकि ये आप कॉन्फिडेंस नहीं है और मार्केट इतनी बड़ी है ना, आपको क्यों ज़बरदस्ती फंसना है। यहाँ पे कोई ट्रिगर भी नहीं दिख रहा है। यहाँ पे एक चीज़ हो सकती है बीरू, लेकिन कि एक ऐसी प्राइस पे आ जाए जहाँ पे, और एसेट तो है इनके पास, ऐसा नहीं है कि एसेट नहीं है, ओरिजिनल डिसरप्टर यही थे, तो एक प्राइस पे आके अगर कोई लीप ऑफ फेथ लेना चाहे, लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, ये जब तक ये मामले नहीं निपट जाते ना, ये पता नहीं चल जाता कि साइफनिंग ऑफ हुई है या नहीं हुई है, कोई भी लेने से डरेगा, एसेट लेने से कोई भी डरेगा। तो ये कई चीज़ें हैं, मूविंग पीसेज हैं, मेरे ख्याल से इसको कुछ टाइम के लिए अकेला छोड़ दें। वैसे ही बैन में रहता है, ट्रेडिंग तो आप कर नहीं पाएंगे, तो फिर फ़ायदा क्या है, इसको छोड़ दीजिए, किसी और चीज़ पे फोकस करिए।